हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। आइए आज आपका नया अध्याय त्रिभुज पढ़ना आरंभ करते हैं। इस पाठ में हम पढ़ेंगे समरूप आकृतियाँ किन्हें कहते हैं, त्रिभुजों की समरूपता, त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियाँ कौन-कौन सी हैं, समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करते हैं एवं पाइथागोरस प्रमेय। तो बच्चों, आप त्रिभुजों और उनके अनेक गुणधर्मों से भली-भांति परिचित हैं। आप त्रिभुजों की सर्वांग समता के बारे में विस्तृत रूप से अध्ययन कर चुके हैं। याद कीजिए कि दो त्रिभुज सर्वांगसम तब कहे जाते हैं जब उनके समान आकार शेप तथा समान आमाप साइज हो। यहाँ हम ऐसी आकृतियों के बारे में अध्ययन करेंगे जिनके आकार समान हो परंतु उनके आमाप का समान होना आवश्यक नहीं हो। दो आकृतियाँ जिनके समान आकार हों परंतु समान आमाप होना आवश्यक ना हो, समरूप आकृतियाँ सिमिलर फिगर्स कहलाती हैं। विशेष रूप से हम समरूप त्रिभुजों की चर्चा करेंगे। हम यह भी देखेंगे कि सभी सर्वांगसम आकृतियाँ समरूप होती हैं, परंतु सभी समरूप आकृतियों का सर्वांगसम होना आवश्यक नहीं है। भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हों तथा इनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में अर्थात समानुपाती हों। ठीक है बच्चों, आइए अब आपकी प्रश्नावली 6.1 हल करते हैं। कोष्टकों में दिए शब्दों में से सही शब्दों का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों को भरिए। सभी वृत्त होते हैं क्या सर्वांगसम या समरूप? बिल्कुल सही, समरूप। क्यों? क्योंकि ये देखिए, हम एक वृत्त ये और दूसरा ये मान लेते हैं। अब देखिए ये दोनों समरूप हैं। सभी वर्ग क्या होते हैं, समरूप या सर्वांगसम? समरूप होते हैं। अगला देखिए, सभी त्रिभुज समरूप होते हैं, कौन से? समद्विबाहु या समबाहु? समबाहु।
भुजाओं की समान वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हों तथा उनकी संगत भुजाएं समानुपाती हों। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न करते हैं। निम्नलिखित युग्मों के दो भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए। समरूप आकृतियां, इसमें हम लेंगे दो समबाहु त्रिभुज एक सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर वाले। देखिए यहाँ पे एक हम ये ले लेते हैं और दूसरा त्रिभुज ये, इसमें एक सेंटीमीटर और ये दो सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये समरूप आकृतियाँ हो गई। और दूसरा हम ले लेते हैं उदाहरण दो वर्ग एक सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर वाले। देखिए ये एक सेंटीमीटर का वर्ग है और दूसरा हो गया, ठीक है। अगला, ऐसी आकृतियां जो समरूप नहीं हैं, इसमें हम समलंब और वर्ग। समलंब में ये हो गया समलंब और ये हो गया हमारा वर्ग। ये आकृतियां समरूप नहीं हैं। त्रिभुज और समांतर त्रिभुज, चतुर्भुज, त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज, त्रिभुज और ये आपकी आकृतियां समरूप नहीं हैं। आशा करती हूँ समझ में आ गया होगा। आइए अगला प्रश्न करते हैं। बताइए कि निम्नलिखित चतुर्भुज समरूप हैं या नहीं। हमारे पास है पी क्यू आर एस और ये एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच जिसकी चारों लंबाई हैं। और यहाँ पर A B C D, A B है तीन सेंटीमीटर, बी सी तीन सेंटीमीटर, सी डी भी तीन है और डी ए भी तीन है। हम देख रहे हैं कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस और ए बी सी डी समरूप नहीं है। जानते हो क्यों? जैसा कि उनकी भुजाएं अनुपातिक हैं, अर्थात ए संबंधित दो हैं, लेकिन उनके अनुरूप कोण समान नहीं हैं। यहाँ देखिए ये कोण सब समान नहीं है, इनके। ये आपके सारे कोण 90 डिग्री के हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम देखते हैं त्रिभुजों की समरूपता। दो त्रिभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हों तथा उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में अर्थात समानुपाती हों। ध्यान दीजिए कि यदि दो त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हों तो वे समान कोणिक त्रिभुज इक्विएंगुलर ट्रायंगल्स कहलाते हैं। एक प्रसिद्ध यूनानी गणितज्ञ थेल्स ने दो समान कोणिक त्रिभुजाओं त्रिभुजों से संबंधित एक महत्वपूर्ण तथ्य प्रतिपादित किया था। दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि इसके लिए उन्होंने एक परिणाम का प्रयोग किया जिसे आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय थेल्स प्रमेय कहा जाता है। आइए हम देखते हैं थेल्स प्रमेय क्या कहती है। यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न-भिन्न बिंदुओं पर परिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो वे अन्य दो भुजाओं के ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। यहाँ देखिए, ये हमारे पास एक त्रिभुज है और DE और BC समांतर रेखाएं हैं। तो ये रेखा जब खींची जाती है, दोनों रेखाओं को यहाँ पर भिन्न-भिन्न डी और ई पे मिलाने के लिए, तो हमें मिलेगा AD बटा DB बराबर है AE बटा EC। इसका हम उपयोग करके आपकी प्रश्नावली को हल करेंगे। प्रश्नावली 6.2। पहला प्रश्न है, आकृति में DE समांतर है BC और EC ज्ञात करना है हमें। आप देखिए ABC में AD 1.5 है, DB 3.3 सेंटीमीटर है, AE 1 सेंटीमीटर है और EC x मान लेते हैं हम। EC को हमने x मान लिया। क्योंकि हमें दिया है त्रिभुज ABC में DE समांतर है BC के, इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय AD बटा DB बराबर होगा AE बटा EC के। हम लिख पाएंगे 1.5 बटा तीन बराबर है एक बटा एक्स के, जिसको हम हल करके पाते हैं x बराबर तीन बटा एक दशमलव पाँच। इस प्रकार हमें x दो सेंटीमीटर मिलता है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न करते हैं। किसी त्रिभुज PQR की भुजाओं PQ और PR पर क्रमशः बिंदु E और F स्थित हैं।
निम्नलिखित स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर है क्यू आर के। इसमें हमें दिया है पी ई तीन दशमलव नौ, ई क्यू तीन सेंटीमीटर और पी एफ तीन दशमलव छः सेंटीमीटर और एफ आर है दो दशमलव चार सेंटीमीटर। तो इसलिए पी ई बटा ई क्यू हम निकालते हैं पहले, कितना आएगा तीन दशमलव नौ बटा तीन, जिसको हम हल करके देखते हैं कि एक दशमलव तीन आ गया। तथा पी एफ बटा एफ आर कितना होगा तीन दशमलव छः बटा दो दशमलव चार। इसको हम हल करके देखेंगे, बारह से काट देते हैं, बारह दूना चौबीस और बारह तीय छत्तीस, ये होगा तीन बटा दो के बराबर, जो है एक दशमलव पाँच। अब देखिए ये आया था हमारे पास एक दशमलव तीन और यहाँ पे है हमारे पास एक दशमलव पाँच। क्या ये दोनों बराबर हैं? नहीं, क्योंकि पी ई बटा ई क्यू बराबर नहीं है पी एफ बटा एफ आर के, अतः ई एफ और क्यू आर समांतर नहीं है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। आकृति में यदि एल एम समांतर है सी बी और एल एन समांतर है सी डी हो तो सिद्ध कीजिए कि ए एम बटा ए बी बराबर होगा ए एन बटा ए डी के। देखिए बहुत ही प्यारा प्रश्न है। आपके पास ए बी सी त्रिकोण है, इसमें हमारे पास एल एम समांतर है सी बी के, तो हम क्या लिख सकते हैं? आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार हम लिख पाएंगे ए एम बटा ए बी। देखिए ए एम बटा ए बी बराबर होगा ए एल बटा ए सी, ए एल बटा ए सी। ठीक है, तो इसी प्रकार हमें दिया है ए डी सी, इस त्रिभुज में हमें दे रखा है एन एल समांतर है सी डी के, और जैसे हमने इस त्रिभुज में किया ऐसी इसी प्रकार हम यहाँ पर आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय से हम लिख सकते हैं ए एन बटा ए डी बराबर होगा ए एल बटा ए सी के। देखिए आकृति में डी ई समांतर है ए सी और डी एफ समांतर है ए ई। सिद्ध कीजिए बी एफ बटा एफ ई बराबर है बी ई बटा ई सी। पहले हम आकृति बना लेते हैं।
ये हमारे पास त्रिभुज है ए बी सी, ये हम ले लेते हैं ए ई और ये हमारे पास है डी एफ, इसको हम जोड़ देते हैं। हमें दिया हुआ है डी ई समांतर है ए सी के और डी एफ समांतर है ए ई के। हम इसमें दो बार आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय प्रयोग करके सिद्ध करेंगे। देखिए कैसे। पहले हम लेंगे त्रिभुज ए बी ई, इसमें हमें दिया हुआ है डी एफ समांतर है ए ई, तो आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार हम इसको लिख सकते हैं बी डी बटा डी ए बराबर होगा बी एफ बटा एफ ई। ठीक है बच्चों, इसको हम पहली समीकरण ले लेते हैं। अब हम दूसरी त्रिभुज लेते हैं ए बी सी। इसमें हमें क्या दिया हुआ है, डी ई समांतर है ए सी। हम दोबारा आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय से क्या लिख सकते हैं। अब देखिए हमने ली ए बी सी, इसमें डी ई समांतर है ए सी, तो बी डी बटा डी ए बराबर होगा बी ई बटा ई सी।
इसको हम ले लेते हैं समीकरण संख्या दो। अब ध्यान से दीजिए, देखिए पहली और दूसरी समीकरण में हमें बी डी बटा डी ए बराबर है बी एफ बटा एफ ई और बी डी बटा डी ए बराबर है बी ई बटा ई सी। अब ध्यान से देखें कि क्या इन दोनों को हम बराबर लिख सकते हैं, क्योंकि इनका B D upon D A, B D upon D A common है। तो हम लिख पाएंगे बी एफ बटा एफ ई बराबर है बी ई बटा ई सी। इस तरीके से हमने सिद्ध किया कि बी एफ बटा एफ ई बराबर है बी ई बटा ई सी। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। आकृति में डी ई समांतर है ओ क्यू और डी एफ समांतर है ओ आर। दर्शाइए कि ई एफ समांतर है क्यू आर। पहले हम आकृति बना लेते हैं। ये हमारा है पी क्यू आर और यहाँ एक बिंदु हम ले लेते हैं। ये हमारा बिंदु ओ है और हमें ये भी दिया है, ये हमारे पास ई एफ है और ये है टी। हमें क्या दिया हुआ है? डी ई समांतर है ओ क्यू, इसका मतलब डी ई समांतर है ओ क्यू। और क्या दिया हुआ है? डी एफ समांतर है ओ आर। ये देखिए डी एफ समांतर है ओ आर और हमें बताना है ई एफ समांतर है क्यू आर। तो देखिए हम इसको कैसे हल करेंगे। त्रिभुज पी ओ क्यू में हमें दिया हुआ है डी ई समांतर है ओ क्यू। तो बच्चों त्रिभुज पी ओ क्यू में हमें दिया हुआ है डी ई समांतर है ओ क्यू। तो आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय द्वारा हम लिख सकते हैं PE बटा EQ बराबर है PD बटा DO। इसको हम पहला समीकरण ले लेते हैं। अब हम लेंगे POR, त्रिभुज POR में क्या दे रखा है बच्चों? DF समांतर है OR। अब फिर हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय द्वारा हम लिख पाएंगे PD बटा DO बराबर है PF बटा FR। ठीक है, इसको हम ले लेते हैं दूसरा समीकरण। अब ध्यान से देखिए, इसमें PE बटा EQ बराबर है PD बटा DO और PD बटा DO बराबर है PF बटा FR। इसका मतलब हम इन दोनों को बराबर दिखा सकते हैं। PE बटा EQ बराबर है PF बटा FR। अब हम कह सकते हैं कि जो रेखा EF है वो समांतर है QR के, क्योंकि PE बटा EQ, PE बटा EQ बराबर है PF बटा FR के, इसलिए हम कह सकते हैं कि EF समांतर है QR के। तो समझ में आया बच्चों? अब हम अगला प्रश्न करते हैं। यहाँ पर AN बटा ND बराबर होगा AL बटा AC के। पहली और दूसरी समीकरण से हम ये लिख सकते हैं कि AM बटा AB बराबर होगा AN बटा AD के। समझ में आया बच्चों? चलिए अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न, दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। प्रश्न पहला, एक त्रिभुज ABC की भुजाओं AB और AC पर क्रमशः बिंदु D और E इस प्रकार स्थित हैं कि AD बराबर है दो सेंटीमीटर, BD बराबर है तीन सेंटीमीटर, BC बराबर है सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर और DE समांतर है BC के। तब DE की लंबाई सेंटीमीटर में क्या होगी? पहला ऑप्शन है दो दशमलव पाँच, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा है पाँच और डी है चौथा ऑप्शन छः। एक त्रिभुज DEF की भुजाओं DE और DF पर क्रमशः बिंदु P और Q इस प्रकार हैं कि DP बराबर है पाँच सेंटीमीटर, DE बराबर है पंद्रह सेंटीमीटर, DQ बराबर है छः सेंटीमीटर और QF बराबर है 18 सेंटीमीटर। क्या PQ समांतर है EF के? अपने उत्तर के लिए कारण दीजिए। प्रश्न संख्या तीन, त्रिभुज DEF और त्रिभुज RPQ समरूप हैं दिया है। क्या कहना सत्य है कि कोण D बराबर है कोण R के और कोण F बराबर है कोण P के? अगर है तो क्यों? प्रश्न चार, त्रिभुजों PQR और MST में कोण P बराबर है पचपन डिग्री, कोण Q बराबर है पच्चीस डिग्री, कोण M बराबर है सौ डिग्री और कोण S बराबर है पच्चीस डिग्री। क्या त्रिभुज QPR और त्रिभुज TSM समरूप हैं? अगर हैं तो क्यों? तो आइए अब हम सारांश देख लेते हैं हमने इस पाठ में क्या-क्या पढ़ा। त्रिभुजों की समरूपता, हमने देखा कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हों तथा उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में अर्थात समानुपाती हों। हमने ये भी पढ़ा आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय किसे कहते हैं, ये हमें क्या सिखाती है। यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न-भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो वे अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिए, सरल हो जाएगा गणित आपके लिए। धन्यवाद।